इत्मादपूर तैसिल में तैनात तैसिलदार पर ब्रश्टाचार का आरोप लगाया गया है। इत्मादपूर तैसिलदार पर ब्रश्टाचार का आरोप है कि उन्हें जाच करने आई टीम ने कोई रिसीविंग नहीं दी है। और राशन डीलर से जाच रिपोर्ट लगाने को लेकर एक लाग रुपे की मांग की है। राशन डीलर ने सीधा आरोप लगाया है कि तैसिलदार अपनी मनमानिक करने में लगे है। सही रिपोर्ट लगाने के बजाए उनके खिलाफ रिपोर्ट लगाने के लिए धमकाते हुए एक लाग रुपे की मांग की गई। जब उसने इस बात की यानी रिश्वत देने से इंकार कर दिया तो उसकी खिलाफ रिपोर्ट लगाते हुए कोटा निरस्ती करन की कारवाही की संस्कृती की गई। जिसमें उसके घर की राशन की दुकान है कि छट को तूटा हुआ दर्शाया गया है जबकि मौके पर दुकान के कमरे से किसी प्रकार की कोई छेटचार या नया निर्माण या तोड़फोर्ट नहीं की गई है। इस मामले में ग्रामिडों की बात करें तो ग्रामिडों का सीधा आरोप है कि उन्हें उनका डीलर राकेश सुगमता से राशन देता था जिसे तैसिलदार ने कारवाही का शिकार बताते हुए कोटा निरस्त कर दिया है। वो राशन लेने से वंचित है। ग्रामिडों का और राशन डीलर का कहना है कि गाउं में आये तैसिलदार में ग्रामिडों को भाजपा विरोधी बताया गया था और कहा था कि भाजपा को वोट ना देने के चलते उन्हें सबक सिखाया जा रहा है। यदि उन्हें राशन चाहिए तो भाजबा का समर्थक बनना होगा. कोटे की जात करने आई थे साप रासन को चेक करने के लिए आई थे मेरे रासन सारा पूरा मिला है. सब जनता के सामने ये बोलाता कि हैसा और मेरे जहां पर उसके बाद उन्हों न रपोर्ट नहीं दी हम को यहां मांगने को बद् so भी आरी जाना क्या बोल ले थिसलयो के बात मेरे सामने और वियू बात खुट और अट्रल बेयारी के जाना कि आप वो ले थे उसके लिए प्रोग्राम है इसलिए पैसा चंग रहा है के पटिया तोड़ करके मतल circa यह गल्त है अबरक yard मेरे सामने सील खुली है और मैं यहां मौझूद था तैसिल्था साब शाब ने भी देखा है उन्होंने, और मैं लाइट के देखा है लेकिन ऐसा कुछ नहीं पाया गया और जो हमारे डीलर साव है राकिस वाबू और उनके पिताजी ने पूरी छट को धुलबा करके दिखवाया है राद में लेकिन ऐसी कोई सांस नहीं मिली है जहांकि पानी मतलब पथा तोड़ने की कोई भी साजिस नहीं है उसमें जहा तो डेंट आरक हाता नहीं है जहाई झालब बांट है यहाई झालब टूरी तोड़ने की की का वाईया है यहाईया है जहाईया जहाईया है